बगवान गोपिनात की जै करतों देन निकलते हैं बैतरानी की और अपने बत्तन की स्विमिंग पूल भी तरह पर दिखाते हैं वहां का आपको नज़ारा बैतरानी के गेट के उपर कुछ लिखा हूँ अब भी था लेकर अब यह पताने किसने शायद बच्चों ने तोड जया या क्या करते हैं बस आपर दो मसलिया बशी भी है लेकिन गेट तूट चुका है बाकी मैं आपको चलते चलते दिखाता हूँ तो यह देख लिजे मैं आग यहां बैतरानी के मार्क पर और बैतरानी के मार्क पर आते ही मुझे लापरवाही फिर से दिख गई है एक लापरवाही जिसका यह नाला है चाहे यह नगरपालिका का हो या सिचाई विभाक का हो किसी का भी नाला हो यहां देख लिजे नाला म या इस वीडियो मतलब इन चीज पे कुछ कारवाई कर सेके तो बागी अभी नीचे चलता है फिर दिखाते हैं आपको देख लीजिए आप देखे बहुत ही खुबशूरत यहां पर जो यह मंदिर है बाकि अंदर चलके भी दिखाऊंगो मैं आपको में तो फाइनली इंतजार की गडिया खुतम और मैं दिखाने जा रहा हूं आपको देख लीजिए वैतराणी कुंड तो यहां पर बैतरनी कुंड के यहां पर उपर से नाग देवता का बहुती खुपसूरत सा मंदिर यहां पर है और जो यह नाग देवता जिया है यह बैतरनी कुंड के रख्षक माने जाते हैं मचलिया इन की रख्षा करते हैं यहां पर देख लिजिए यह बच्पन हमारा हम कभी किसी जवाने में आती थे यहां पर और यहां पर आप बहुत चारे बच्चे यहां पर नहां रहे हैं और अपनी जो अपना बच्पन है बहुत खुल के जी रहे हैं यह वाली लाइफ यार दुबार अगर मिल जाती तो मज़ा आ जाता देख लीजिए बहुत ही मज़िदार नजारा यहां का ऐसा है कि यार हम तो यार बुड़े होगा अब ना नहीं सकता है इसमें धारे बेना आता है बार्टे से बातरूम में आएंगे तो मैं यहां की एक में बिसेष्टा और बात बताना जाता हूं कि जो गोपिनाथ मंदीर के में सिखिलिंग है उसमें जो पानी चड़ाया जाता है तो बैतरानी से ही पानी जाता है और यही जो सुद्व पानिया यही है बागी जो नल वाला पानी आप तो बढल गया है लोग मोडर्म होगे लोग के पास समय नहीं रहा गया इस वह से तीदू कोई आना नहीं चाहता लेकिन जो मेन पानी जो गुपनात महादेब में चड़ाया जाता है वह बैतरहनी का ही पानी आई देख लिए यह देखे देख लिए आप यह मचलिया इनमें ऐसा है कि यहां से यहां पर माना जाता है कि भाईया यहां से कोई भी मचलिया ना पकड़ता है नहीं यहां की कोई मचलिया बाहर ले जाता है क्योंकि कहते हैं कि भाईया अगर यहां से अगर कोई मचली पकड़ के ले जाता है या फिर इन मश्लियों को मारता है तो नाग देवता का उस पर साफ लगता और नाग देवता उस जो मतलब कुछ ना कुछ नुक्सान करते हैं उसका बैतरणी का इतना विकास हो गिया है और बैतरणी के आसपास भी बहुत बड़ी आबादी यहाँ पर आच चुक्या को पेश्रम और क बच्चे भी जानते हैं कि भाईया यह जो तालाब है बहुत ही अवित्र तालाब है जिसमें लोग बच्चे नहा रहे हैं देख लीजे उन्होंने भी चपल बाहर कुल गया और यहां की खाश्यत है कि भाईया यहां अंदर परवेश करने से पहले चपल को खोला जाता है उ उमीद है आप लोग वीडियो को अधिक साधिक शेयर करेंगे और अपने बच्चपन की यादों को और तरूत ताजा करेंगे और हमेशा बनाए रखेंगे बहुत बहुत धन्यावाद वीडियो देखने के लिए